Hello everyone and welcome you all into PW IIT JAM CSIR NET channel. मैं अविनाश मोरे स्वागत करता हूं आपका इस चैनल पे। और आज हम पढ़ने वाले हैं carbocation का नेक्स्ट लेक्चर देखने वाले हैं, जिसमें हमने पहले ऑलरेडी तीन लेक्चर देख चुके हैं। इसका फोर्थ लेक्चर ये आज का होने वाला है। इसमें हम क्या डिस्कस करेंगे, तो यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे that is your Wagner Meerwein rearrangement. Second हम डिस्कस करेंगे आपका demjanov rearrangement, और थर्ड हम डिस्कस करेंगे Tiffeneau–Demjanov rearrangement. Carbocation के rearrangement से carbocation का जो हम स्टेप बाय स्टेप पढ़ रहे हैं, पहले जनरेशन देखा, फिर आपके कुछ रिएक्शन देखे, rearrangement देखे, उसी तरह से हमने पिनेकोल rearrangement देखा, एसिड डाल के carbocation बनाओ, अलग अलग तरीके से प्रोडक्ट बना रहे थे। वैसे ही कंटिन्यू आगे हम कुछ रिएक्शन देखेंगे जो आपके सामने है, उनमें से क्वेश्चंस हम करेंगे, उनमें से देखेंगे कौन से क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर में आ चुके हैं, कौन से क्वेश्चंस कैसे आपको अटेम्प्ट करने हैं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक्चर आज का होने वाला है, जिसमें से बहुत सारे क्वेश्चंस बहुत सारे एग्जाम्स में आते हैं। ठीक है, ये जो टॉपिक है इसमें से बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं। तो ठीक है, देखते देखो Wagner Meerwein rearrangement पहले समझते हैं। तो एक carbocation की rearrangement है, इसमें कुछ carbocation के एग्जाम्पल्स आते हैं, कुछ Wagner Meerwein rearrangement के, मतलब आप एक दूसरे को बोल सकते हो, carbocation के rearrangement को Wagner Meerwein बोल सकते हो कुछ रिएक्शंस को। ठीक है, तो देखते हैं, देखो यहाँ पे देखोगे H plus अगर आप ऐड करोगे तो आपको समझ आएगी बात क्या है। H plus जब आप ऐड करते हो ऐसे रिएक्शंस में, जब आप H plus ऐड करते हो ऐसे रिएक्शंस में, जब आप क्या करते हो H plus ऐड करते हो ऐसे रिएक्शंस में, जब आप H plus ऐड करते हो, जैसे कि एग्जांपल है, आपने फोर मेंबर रिंग का एग्जांपल देखा था ऐसे, यहाँ पे CH2OH अगर होगा, आप अगर H plus ऐड करते हो तो क्या कहते हैं, ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल है उसमें एसिड ऐड करोगे, H plus ऐड करोगे तो क्या बनेगा, carbocation बनेगा। carbocation बनेगा, कैसे बनेगा बेटा, फाइव मेंबर रिंग है, CH2OH है, H plus ऐड करोगे आपका ऑक्सीजन के लोन पेयर इस पर अटैक करेगी, कंपाउंड में क्या बन जाएगा, OH2 पॉजिटिव बन जाएगा, ये निकलेगा यहां से, ये निकलेगा यहां से, तो कंपाउंड बन जाएगा ऐसे कटायन। फाइव मेंबर रिंग है तो ये क्या करता है, रिंग एक्सपांशन करता है जनरली ऐसे। सो, इसमें जो प्रोडक्ट बनता है, इसमें दो पॉसिबिलिटी है, हाइड्रोजन भी कर सकता है, रिंग एक्सपांशन भी कर सकता है। हाइड्रोजन करेगा तो टर्शरी प्रेफर करता है, रिंग एक्सपांशन करके सिक्स मेंबर रिंग भी बना सकता है। कैसे सिक्स मेंबर रिंग बनाएगा, पिछले क्लास में मैंने बताया था। जब भी आपको ऐसे क्वेश्चंस को डील करना है, सबसे पहले आपका क्या करोगे, सबसे पहले आप इसमें नंबरिंग करोगे, एक दो तीन चार पाँच और ये छः, पांच का बॉन्ड छह से जुड़ने जा रहा है, मतलब आपका एक दो तीन चार पाँच और ये छः। देखो वन और सिक्स का बॉन्ड पहले से था, ये देखो ये था, तो ये बॉन्ड पहले से था। नया बॉन्ड कौन सा बन रहा है, नया बॉन्ड बन रहा है ये, यहाँ पे। तो वन और फाइव का बॉन्ड ब्रेक हो रहा है तो फाइव पे क्या आएगा, पॉजिटिव चार्ज आएगा और यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज आके आपका कटायन बन जाएगा ऐसे। दूसरी पॉसिबिलिटी क्या है, दूसरी पॉसिबिलिटी है कि हाइड्रोजन यहाँ पे यहाँ शिफ्ट हो जाए, टर्शरी कटायन बन जाए ऐसे। दो पॉसिबिलिटीज आपके पास बनते हैं। इसमें अगर कुछ नहीं दिया होगा, सिर्फ H प्लस दिया होगा तो आप क्या करोगे, लास्ट स्टेप में यहाँ पे एलिमिनेशन कर दोगे ऐसे, लास्ट स्टेप में यहाँ पे एलिमिनेशन कर दोगे और यहाँ पे लास्ट स्टेप में एलिमिनेशन कर दोगे ऐसे, ठीक है। तो ये दो प्रोडक्ट पॉसिबल है। जैसे कि अब ये एग्जांपल अगर आप देखोगे तो इसमें भी दो पॉसिबिलिटी है क्या, क्या इसमें एक ही पॉसिबिलिटी है, दो? तो वहां पे हमने देखा दो पॉसिबिलिटीज हैं, बट इस केस में अगर आप चर्चा करोगे, H प्लस अगर ऐड करोगे तो आपको बात समझ आएगी। देखो क्या H प्लस ऐड करने पे क्या बनेगा, सिंपल है बिल्कुल। देखो ये benzene ring as it is, five member ring as it is, OH है, OH टू पॉजिटिव बन जाएगा ऐसे, निकल जा, निकाल दिया जाएगा ऐसे, तो आपका CH2 पॉजिटिव बन जाएगा ऐसे। क्या इसमें भी दो पॉसिबिलिटीज हैं? देखो ध्यान से, ये पॉसिबिलिटी अगर आप यहाँ पे देखोगे, ये पॉसिबिलिटी बोल रहा हूं मैं, तो यहाँ पे कटायन बन जाएगा ऐसे, यहाँ पे कटायन कैसे बन जाएगा, इस तरह से बन जाएगा पॉजिटिव। अब ध्यान से समझना इस बात को, यहाँ पे ये जो कटायन है इसको अगर आप ध्यान से समझोगे तो आपको बात समझ आएगी कि भैया ये क्या है, कटायन है। ये कटायन क्या है, एंटी एरोमेटिक है, एंटी एरोमेटिक है। सो अगर आप ध्यान से समझोगे बात को तो आपको समझ आएगी बात क्या, एंटी एरोमेटिक है तो एंटी एरोमेटिक क्या बनेगा, ये पॉसिबल है नहीं बनेगा। सो वहां पे कोई भी, यहाँ पे कोई भी पॉसिबिलिटी नहीं होगी, ये बिल्कुल फॉर्म नहीं होगा। सो दो पॉसिबिलिटीज थी, बट यहाँ पे क्या होगा, वो पॉसिबिलिटी काम नहीं आएगी। दूसरी पॉसिबिलिटी क्या है, दूसरी पॉसिबिलिटी है रिंग एक्सपांशन कर देगा ऐसे। सो रिंग एक्सपांशन अगर करेगा तो बी पॉसिबिलिटी है ये। देखो कैसे होगा, आपके पास कंपाउंड है ये इस तरह से, इसने क्या किया ऐसे, इसने क्या किया, इस पर अटैक किया, कितने नंबर, नंबरिंग कर लेना है सबसे पहले, जब भी कुछ भी डिफिकल्टी लगे नंबरिंग करके करो, इजी लगेगा, ठीक है, इजी लगेगा। यहाँ पे देखोगे एक दो तीन चार पांच और छह, एक और छह का बॉन्ड पहले से, पांच और छह का बॉन्ड बन रहा है, मतलब ये क्या है, फाइव नंबर है, ये सिक्स नंबर है, ये क्या था फोर, ये क्या था थ्री, ये डबल बॉन्ड, ये डबल बॉन्ड, ये डबल बॉन्ड, ये टू, ये वन। बट फाइव और वन के इलेक्ट्रॉन्स गए सिक्स पे, तो पॉजिटिव चार्ज आएगा, पॉजिटिव चार्ज आएगा यहाँ पे, हाइड्रोजन निकल जाएगा ऐसे, तो इसमें जो कंपाउंड बन जाएगा वो कैसे होगा, फिनेंथ्रीन इसका नाम होता है। ऐसे आपके पास कंपाउंड बन जाएगा ऐसे, ये डबल बॉन्ड, ये डबल बॉन्ड ऐसे। सो मेजर प्रोडक्ट कौन सा मिलेगा, ये मेजर प्रोडक्ट मिलेगा, ठीक है। So this is also, this is again example of Wagner Meerwein बोल लो या कार्बोकैटायन की rearrangement का एग्जांपल बोल लो, ठीक है। Wagner Meerwein में भी दिया जाता है, कार्बोकैटायन rearrangement में दिया जाता है। इसमें अगर पर्टिकुलरली और समझोगे तो आपको बात समझ आएगी क्या, ऐसे जो क्वेश्चन है, जैसे कि यहाँ पे क्वेश्चन है, देखो ये Wagner Meerwein में आपको ज्यादा देखने को मिलेंगे। क्या होगा, H प्लस डालोगे तो OH के लोन पेयर प्रोटॉन ले लेगा, प्रोटॉन ले लेगा तो यहाँ पे प्रोडक्ट बनेगा सी एच थ्री बेटा ऐसे, सी एच थ्री इस तरह से, यहाँ पे क्या बनेगा OH, OH टू पॉजिटिव, ठीक है, OH टू पॉजिटिव ये निकलेगा तो कटायन बन जाएगा। अब यहाँ पे दो पॉसिबिलिटी है, जनरली कल पिछले, पिछले लेक्चर में, कल नहीं पिछले लेक्चर में हमने देखा था, पिनेकोल के rearrangement के लेक्चर में देखा था कि जो एंटी ग्रुप होगा वो माइग्रेट करेगा। अब यहाँ पे दोनों सी एस से तो कंपटीशन नहीं है, बट पॉइंट इंपॉर्टेंट है जिसमें से प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन आए हुए हैं, आगे भी क्वेश्चन आएंगे कि एंटी ग्रुप जो होगा वो जनरली माइग्रेट करता है। यहाँ पे कंपाउंड क्या बन जाएगा, यहाँ पे सी एच थ्री ऐसे, तो ये हाइड्रोजन था यहाँ पे, ये नीचे चला जाएगा और ये बन जाएगा कटायन यहाँ पे ऐसे। आफ्टर डीप्रोटोनेशन आपका ये प्रोटॉन निकलने के बाद प्रोडक्ट जो बनेगा वो कैसे होगा, प्रोडक्ट बनेगा वो कुछ इस तरह से होगा। बोलो बात क्लियर है क्या? बिल्कुल बात क्लियर होनी चाहिए, ठीक है, बिल्कुल यहाँ पे बात क्लियर होनी चाहिए। सो यहाँ पे ऐसे होगा सिंपल। ये भी सिंपल एग्जांपल है, देखो यहाँ पे आप प्रोटॉन लोगे कटायन बन जाएगा, कहाँ पे बनेगा, टर्शियरी कटायन बनेगा बेटा, मोर स्टेबल कटायन बनाएगा। अब देखो ध्यान से समझोगे तो आपको समझ आएगी बात कि ये यहाँ पे फोर मेंबर रिंग है, one two three four, four member ring है, फोर मेंबर रिंग के बाहर कटायन। मैंने कहा था ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल में एसिड ऐड करोगे कार्बोकटायन बनेगा, कार्बोकटायन में rearrangement पॉसिबल होगी तो rearrangement करेंगे, रिंग एक्सपांशन पॉसिबल होगा तो एक्सपांशन करेंगे, रिंग कॉन्ट्रैक्शन पॉसिबल होगा तो रिंग कॉन्ट्रैक्शन करेंगे, रिंग एक्सपांशन रिंग कॉन्ट्रैक्शन के बाद भी rearrangement पॉसिबल हो सकती है।
rearrangement के बाद इंट्रामोलिकुलर, इंटरमोलिकुलर, लास्ट स्टेप होगी एलिमिनेशन, ठीक है। तो यहाँ पे रिंग एक्सपांशन पॉसिबल है क्या? हाँ जी है। तो ये फोर मेंबर रिंग यहाँ से एक्सपांड होके यहाँ पे फाइव बना देगी और यहाँ पे जो कंपाउंड बनेगा ये ऐसे जुड़ेगा यहाँ पे, इसकी वजह से आप कटायन बन गया ऐसे। कुछ लोगों को क्वेश्चन यहाँ पे होगा, सर जो पहला कटायन था वो टर्शियरी था, यहाँ पे देखो, और जो अभी कटायन बन रहा है वो बन रहा है primary, sorry secondary. So secondary cation और टर्शियरी कटायन में तो मोर स्टेबल टर्शियरी होता है, तो फिर टर्शियरी से सेकेंडरी कैसे बना दिया? तो टर्शियरी से सेकेंडरी इसीलिए बना दिया क्योंकि फोर मेंबर रिंग है जो स्ट्रेन है और उसका स्ट्रेन यहाँ पे क्या हो रहा है, रिलीज हो रहा है, और इसीलिए यहाँ पे सी एल माइनस है, एच प्लस है, सी एल माइनस है, तो आपका यहाँ पे एच सी एल होगा जनरली, एच सी एल होता है जनरली, तो सी एल माइनस आएगा, यहाँ अटैक करेगा तो आपका प्रोडक्ट बन जाएगा ऐसे। जो ऐसे rearrangement होती है उसे कहते हैं Wagner Meerwein rearrangement कहते हैं। बोलो क्लियर है बात? क्लियर होनी चाहिए बिल्कुल बात, ठीक है। आगे देखो क्या है क्वेश्चन, आगे देखो बड़ा ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, इसमें नॉन क्लासिकल carbocation इन्वॉल्व होता है। जो यहाँ पे देखोगे H plus अगर डालोगे, H plus अगर आप ऐड करोगे यहाँ पे तो आपको समझ आएगी बात क्या। देखो यहाँ पे, यहाँ पे OH होता है, जब भी एक्सो होता है वो ज्यादा प्रीफर करेगा आपका निकलने के लिए, नॉन क्लासिकल carbocation बनाने के लिए। देखो क्या करेगा यहाँ पे, क्या होगा, ये सिग्मा इलेक्ट्रॉन्स यहाँ से यहाँ शिफ्ट होंगे, इसको निकाल दिया जाएगा। तो इसमें अगर देखोगे तो आपको बात समझ आएगी क्या हो रहा है भाई साहब, हो रहा है कुछ ऐसे, ये बॉन्ड ब्रेक हो रहा है, हाँ जी ब्रेक हो रहा है, ये निकल के कटायन बनाने वाला था तो ये बॉन्ड यहाँ पे फॉर्म हो रहा है, हाँ जी फॉर्म हो रहा है। यहाँ पे डेल्टा पॉजिटिव चार्ज आप बोल सकते हो, ये ध्यान रखना कि यहाँ पे सी एस थ्री है, ठीक है। सो जब ये यहाँ से दो इलेक्ट्रॉन लेके यहाँ जाएगा, ध्यान से सुनो, जब ये दो इलेक्ट्रॉन लेके यहाँ पे जाएगा, यहाँ पे क्या आएगा, पॉजिटिव चार्ज आएगा, डेफिशिएंसी आएगा, तो ये यहाँ पे शिफ्ट होगा। तो इसमें देख लेना ध्यान से क्या होगा, C S three C S three, ये ऐसे, यहाँ पे C S three positive charge यहाँ। जब ऐसे कोई स्ट्रक्चर बन जाए उसको री रीस्ट्रक्चर करना पड़ता है, फिर से लिखना पड़ता है, रीराइट करना पड़ता है। तो उस टाइम आपको क्या करना है, उस टाइम आपको ध्यान से सिक्स मेंबर रिंग ढूंढनी पहले कहीं पे है क्या। तो देखो यहाँ पे मैं ढूंढ रहा हूँ क्या है, इस कटायन से नंबरिंग करता हूँ, एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर, पाँच नंबर और ये छः नंबर, और ये छः नंबर एक को कनेक्टेड है। सो ये सिक्स मेंबर रिंग है। तो मैं इसको कैसे लिखूंगा, इसको मैं लिखूंगा ऐसे, क्योंकि ब्रिज भी है ना इसमें, ये ब्रिज है, ये सेवन नंबर का फाइव और थ्री के बीच में बीच है। तो यहाँ पे देखिए जरा, यहाँ पे एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर, पांच और ये छह नंबर आपका है, छह नंबर आपका है। इसमें अगर आप देखोगे तो आपको क्लियरली नजर आएगा, ठीक है। सो यहां पे किसके किसके बीच में, टू और फाइव के बीच में क्या है, टू और फाइव के बीच में यहां पे ऐसे आपका ब्रिज है, देख लो ये सेवन नंबर का, जिसको हमने सेवन नंबर दिया हुआ है। हमने देखा कि सिक्स नंबर पे दो मिथाइल ग्रुप है, ये देखो दो नंबर, दो मिथाइल ग्रुप लिख दिया। अब देखो यहाँ पे H प्लस है लास्ट में, तो H प्लस जब होगा तो लास्ट में यहाँ पे कटायन बना हुआ है, यहाँ से यहाँ पे तो हाइड्रोजन नहीं है निकलने के लिए, यहाँ का हाइड्रोजन नहीं निकल सकता, डबल बॉन्ड नहीं बना सकता ब्रिज हेड कार्बन पे। अकॉर्डिंग टू ब्रेंट्स रूल आप ब्रिज हेड कार्बन पे डबल बॉन्ड नहीं बना सकते, ठीक है। तो डबल बॉन्ड यहाँ पे नहीं बनता, तो यहाँ से आपका हाइड्रोजन निकलेगा और ये आपका जो प्रोडक्ट बनेगा वो कुछ ऐसे होगा, इस तरह से होगा, ठीक है। तो ये जो प्रोडक्ट बनेगा आपका कुछ इस तरह से होने वाला है। क्लियर है बात? क्लेडन का क्वेश्चन है, ऑलरेडी CSIR NET में आ चुका है, गेट में आ चुका है, दोनों एग्जाम्स में ऑलरेडी आ चुका है, ठीक है, दोनों एग्जाम्स में आ चुका है, फिर से आ सकता है। यहाँ पे देखिएगा HCl अगर आप डालोगे तो सिंपल रिएक्शन क्या है, ये भी क्वेश्चन क्लेडन के है। HCl डालोगे तो डायरेक्टली यही प्रोडक्ट बन जाएगा, ऐसा लग रहा है मुझे। यस बिल्कुल। देखो यहाँ पे प्रोटोनेशन करोगे क्या बन जाएगा, टर्शरी कटायन, टर्शरी कटायन बन जाएगा आपके इसमें। तो इसमें अगर देखोगे आपको तो बात समझ आएगी कि ये क्या बन रहा है, यहाँ पे कटायन बनेगा ऐसे, Cl माइनस आएगा यहाँ पे अटैक करेगा ऐसे, और आपके कंपाउंड में प्रोडक्ट बन जाएगा ऐसे, मतलब यही प्रोडक्ट बन जाएगा, ठीक है। अब इसमें अगर A L C L three डालोगे तो आगे क्या होगा आपको प्रोडक्ट बताना है। आपका समय शुरू होता है अभी, आपको ट्राई करना है, आपके लिए मैं समय दे रहा हूं, यहां पे आप इसको ट्राई करो, ट्राई करो इसको।
अरे बोलो, हुआ ये? देखो ध्यान से सुनना, बड़ा ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, इसको आपको देखना पड़ेगा कैसे होगा। देखो AlCl3 डालोगे तो हमने कार्बोकैटायन के लेक्चर नंबर वन में हमने देखा था कि कार्बोकैटायन जनरेट करने के लिए अगर अल्किल हैलाइड है उसमें AlCl3 डालोगे तो आपके कंपाउंड में क्या होगा, ये इसको निकाल के लेके जाएगा, जैसे कि यहाँ पे है। इस क्वेश्चन को आप दो तरीके से समझ सकते हो, मेरे पास दो तरीके हैं। AlCl3 यहाँ पे निगेटिव यहाँ पे पॉजिटिव बनेगा, इसको निकाल लिखा जाएगा और इसमें ये कंटिन्यू, ये रिएक्शन के बाद, ये रिएक्शन होने के बाद भी आप कहोगे सर कटायन तो यहाँ पे भी बना था, तो इसमें अगर इसके बाद अगर डेडिकेटेडली AlCl3 डालोगे रीअरेंजमेंट के लिए हिट करोगे तब जाके आपकी ये रिएक्शन होती है। ध्यान से समझना कैसे होती है ये रिएक्शन। आपके पास कंपाउंड है ऐसे, आपके पास कंपाउंड है ऐसे, यहाँ पे बन गया कटायन, तो सेम ही कटायन बनाए, यहाँ पे जो बना था वही कटायन बनाए, बट इसमें क्या किया है AlCl3 hit किया हुआ है डेडिकेटेडली, आपका क्या हुआ है रिएक्शन करने की कोशिश हो रही है। देखो यहाँ पे ध्यान से, ये फाइव मेंबर रिंग है, एक दो तीन चार पांच मेंबर रिंग है, ये फाइव मेंबर रिंग एक्सपांड करेगी, फाइव मेंबर रिंग के बाहर कटायन तो ये एक्सपांड करेगा। ध्यान से समझना इस एग्जांपल को। यहाँ पे ऐसे है, क्या हो रहा है भाई साहब, यहाँ पे हो रहा है कुछ ऐसे इस तरह से, ये आपका कटायन है यहाँ पे ऐसे, ये भी फाइव मेंबर रिंग थी इस साइड, ये भी फाइव मेंबर रिंग थी। इसने क्या किया, यहाँ पे दो मिथाइल थे, इसने क्या किया, इस ग्रुप को जोड़ा है ऐसे, देखो ध्यान से, इस ग्रुप को जोड़ा है ऐसे, ये कार्बन की लेंथ मैंने बढ़ा दी ऐसे। सो, इसने पॉजिटिव पे अटैक किया तो ये पॉजिटिव यहां से हट जाएगा, और ये बॉन्ड टूटा है तो इस कार्बन पे, इस कार्बन पे क्या आएगा, पॉजिटिव चार्ज आएगा ऐसे, पॉजिटिव चार्ज आएगा ऐसे। तो इसको अगर ध्यान से समझोगे तो आपको बात क्या समझ आएगी। देखो यहाँ पे एक सिक्स मेंबर रिंग इन्वॉल्व है, that is your carbon number one, यहाँ पे मैं काउंट करता हूँ टू थ्री फोर फाइव और ये सिक्स। तो इसको कैसे लिखोगे, अगेन रीराइट करोगे ऐसे, क्योंकि इसमें भी क्या है ब्रिज है, सेवन नंबर पे ये ब्रिज है, तो ये सेवन नंबर पे ब्रिज है जिसपे दो मिथाइल ग्रुप है, सही है बात, जिसपे क्या है दो मिथाइल ग्रुप है। इसमें अगर ध्यान से देखोगे तो आपको समझ आएगी बात, एक नंबर इसको, दो नंबर इसको, तीन नंबर का कार्बन है जिसको अटैच है आपका सेवन नंबर, देखो ये चार नंबर का कार्बन है जिसपे कुछ नहीं है, पांच नंबर पे भी सी एच टू ही है सिर्फ, और सिक्स नंबर का कार्बन है जहां पे क्या है सिक्स नंबर के कार्बन पे मिथाइल अटैच है। अब इसमें क्या हो रहा है, एक नंबर के कार्बन पे क्या है पॉजिटिव चार्ज है, तो पॉजिटिव चार्ज यहाँ पे आ चुका है। अगर ध्यान से समझोगे तो आपको कहानी समझ आएगी आगे क्या होने वाला है। आगे आपके पास Cl माइनस आएगा, यहां से अटैक करेगा। कहां से? दोनों एक्सो एक्सो में ऊपर अगर आपके ब्रिज हेड पे दो मिथाइल है तो जनरली वो नीचे से अटैक करेगा और आपके कंपाउंड में जो प्रोडक्ट बनाएगा कैसे होगा, आपके कंपाउंड में प्रोडक्ट जो बनाएगा वो कुछ इस तरह से होगा। सी एच थ्री, यहाँ पे एक सी एच थ्री है, यहाँ पे एक सी एच थ्री है और यहाँ पे क्या है, सी एल है, हाइड्रोजन यहाँ पे होगा ऐसे। अरे बोलो बात क्लियर है? एक दो तीन, देखो ध्यान से मैं चेक कर रहा हूँ एक बार फिर से, एक दो तीन, बिल्कुल तीन पे सेवन नंबर अटैच है, चार पाँच छः, चार पाँच छः, छः पे एक मिथाइल ग्रुप अटैच है, सेवन पे दो मिथाइल ग्रुप अटैच है, एक के एडजेसेंट में सेवन है क्या, एक के एडजेसेंट में सिक्स है क्या, हाँ वन के एडजेसेंट में सिक्स है जिस पे कटाए ना, तो यहाँ पे जुड़ जाएगा आपका क्लोरीन। बोलो बात क्लियर है? अरे ये बड़ा ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, इसको दूसरे तरीके से समझना होगा तो इसको आप दूसरे तरीके से भी समझ सकते हो। देखो इसको दूसरे तरीके से मैं आपको पहले ट्राई करके मैं आपको बताता हूं। देखिए जरा इसमें कैसे हो सकता है, मैं एक बार देख रहा हूं उसके बाद फिर आपको बताऊंगा, डोंट वरी। इसमें अगर आप A L C L three डालोगे ऐसे तो इसको दूसरे तरीके से कैसे हम समझ सकते हैं, मुझे लगता है ये बेहतरीन तरीका है इसको समझने का। बस रिंग एक्सपांशन के बाद आपको देखते आना चाहिए कि ये कैसे आपके कंपाउंड में क्या हो रहा है, कैसे किस तरह से ये आपके कंपाउंड में रीअरेंजमेंट कर रहा है और उसको रीराइट कैसे करना है। ये अगर समझ में आ गया तो आपको वैसे ही ये क्वेश्चन आ जाएगा। इसको आप कैसे लिख सकते हो ऐसे, जैसे कि यहाँ पे है ये क्लोरीन है इस मिथाइल पे, ये ये कार्बन है, कार्बन नंबर वन, दो नंबर के कार्बन पे क्या है, ब्रिज है, ये देखो दो, तीन नंबर, ये तीन नंबर, ये चार नंबर, ये चार नंबर, पांच नंबर के इसमें देखो दो और पांच के बीच में सी एच टू का ब्रिज था, तो ये सी एच टू का ब्रिज दो और पांच के बीच में था, और ये छह नंबर आपका यहाँ पे जिसपे दो मिथाइल ग्रुप अटैच है, तो पांच नंबर छह नंबर ऐसे। इसको कैसे करोगे, इसमें एल सी एल थ्री डालोगे तो मैं डायरेक्टली कटायन लिख रहा हूं, अभी डायरेक्टली कटायन लिख रहा हूं, कैसे, इस तरह से। तो आपके कंपाउंड में क्या होगा, ये फाइव मेंबर रिंग है, यहाँ पे एक बीच में कार्बन है ऐसे जिसमें दो मिथाइल ग्रुप है, यहाँ पे क्या बन गया कटायन। ध्यान से समझना, ये क्या करेगा, ये ये जो फाइव मेंबर रिंग है ये एक्सपांशन हो जाएगा यहाँ पे, तो इसमें बन जाएगा आपका सिक्स मेंबर रिंग ऐसे। ध्यान से, एक दो तीन चार पाँच छः और ये सात नंबर का जो होगा वो ब्रिज होगा, ठीक है। सो ये आपका क्या बन जाएगा, सिक्स मेंबर रिंग बन जाएगा। ये ऐसे एक दो तीन चार पाँच और ये छः, सही है बात। अब ध्यान से सोचना, यहां पे अगर आप देखोगे एक नंबर और आपके छह नंबर के बीच में, एक नंबर छह, एक नंबर और चार नंबर के बीच में, इसको ध्यान से समझना। पहले हमने एल सी एल थ्री डाला, इसको इसमें कैसे स्ट्रक्चर किया, इसको डायरेक्टली मैंने लिखा है, ठीक है, डायरेक्टली मैंने लिखा है क्योंकि मैंने ये पढ़ा हुआ है, ठीक है, इसमें आ, दूसरा कोई तरीका नहीं है। इसको डायरेक्टली इसको देख के बाद इसका ऐसे लिखना मतलब बहुत ही मुझे लगता है कि इम्पॉसिबल थिंग है। आप पहली नजर में ये नहीं कर सकते, पहली नजर में आप कुछ और कर सकते हो, पहली नजर में डायरेक्टली इससे ये नहीं लिख सकते। मुझे भी नहीं आया आ रहा था, मैंने एक जगह से पढ़ा है, उसके बाद फिर मैंने इसको अप्लाई किया है कि भाई इसको इस तरीके से भी सॉल्व किया जा सकता है। तो इस तरीके से भी आप कर सकते हो, अदरवाइज आप इस तरीके से भी इसको कन्वर्ट करके ये समझने के लिए, एक्सप्लेनेशन के लिए इजी हो जाता है। कहीं ना कहीं एक जगह पे आपको कन्वर्जन करना ही है। अब देखो यहाँ पे छह नंबर को एक नंबर से जोड़ दिया, दो नंबर पे क्या आ गया, पॉजिटिव चार्ज आ गया, ये बॉन्ड टूट गया ना, अरे ये बॉन्ड टूटा है तो दो नंबर पे यहाँ से दो इलेक्ट्रॉन गए तो दो नंबर पे पॉजिटिव चार्ज आ गया। एक और किसके बीच में है भाई, चार के बीच में है, कट यहाँ पे मिथाइल मिथाइल है दो ऐसे, यहाँ पे क्या आ गया पॉजिटिव चार्ज। इसको आप सी एल माइनस ऐड करोगे तो ये आपका बन जाएगा ऐसे, सी एल ऐसे, ऐसे भी लिख सकते हो आप। अब नॉरबॉर्नेन में अगर देगा, नॉरबॉर्नेन में मतलब ऑप्शन कभी कभी आपको इस फॉर्म में दे देगा ना, तो इस फॉर्म में जब लिखना होगा तब आप क्या करोगे, दोनों मिथाइल के अपोजिट साइड से सी एल आएगा, इस तरह से लिखोगे कि भैया ये दोनों मिथाइल के अपोजिट साइड से आएगा। मतलब अगर ये ब्रिज अबव में होगा, जैसे कि ये ब्रिज मिथाइल अगर अबव में होंगे, इसको इसको ऐसे भी पूछ सकता है, आपको ऐसे भी दे सकता है कि भैया ये कटायन ऐसे है और सी एल माइनस आएगा यहाँ से तो आपका बिलो से आएगा, तो सेम प्रोडक्ट जैसे हमने ऊपर लिखा था वैसे। सी एल मैंने यहाँ पे एंडो में क्यों लिखा है, क्योंकि ऊपर दो मिथाइल ग्रुप है तो ऊपर से अप्रोच करना वो प्रीफर नहीं करेगा। जहां पे स्टेरिक हिंड्रेंस होगा ऊपर दो मिथाइल ग्रुप होंगे, वहां से अप्रोच करना ये प्रीफर नहीं करेगा, तो ये प्रीफर क्या करेगा, ये प्रीफर करेगा आपका नीचे से अटैक करना, ठीक है, नीचे से अटैक करना प्रीफर करेगा और आपके कंपाउंड में प्रोडक्ट बन जाएगा ऐसे, ठीक है। बोलो क्लियर है बात। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगेन ये क्वेश्चन क्लेडन में से अभी तक एग्जाम में आया नहीं है तो आने के चांसेस है। कैसे होगा इसमें, H प्लस डालोगे, एच टू ओ डालोगे तो आपके कंपाउंड में सिंपल सी बात आपको समझ में आ रही होगी। H प्लस डालने के बाद आपको क्लियरली बात समझ आ रही होगी कि पहले तो कटायन बन जाएगा सबसे पहले, देख लो कैसे, ये ओ एच टू पॉजिटिव बनेगा, ओ एच टू पॉजिटिव बन के निकाल दिया जाएगा ऐसे कटायन, ये स्टेप पता है अभी। अब ध्यान से समझना इस बात को क्या है आगे, इसमें आपके पास फोर मेंबर रिंग के बाहर कटायन है, ध्यान से सुनो, देखो फोर मेंबर रिंग के बाहर कटायन है तो ये क्या करेगा, रिंग एक्सपांशन करेगा, ऐसे रिंग एक्सपांशन करेगा, तो ये six member ring as it is, ये बिलो में दो मिथाइल थे वो एज इट इज, ये मिथाइल अबो में था एज इट इज. अब ध्यान से सुनना, ये मिथाइल अबो है, ये मिथाइल अबो है, तो जनरली जो फोर मेंबर रिंग होगा वो प्रिफर करेगा बिलो से जाना, वो ऊपर से आना प्रिफर नहीं करेगा। वो दो मिथाइल ऊपर है बल्कि ग्रुप है, तो वो बिलो से जाना प्रिफर करेगा। तो जो अगर बिलो से जाएगा तो यहाँ पे अगर ध्यान से समझोगे तो ये सी एच थ्री प्लेनर था, कटायन पहले प्लेनर था, कोई नीचे से अटैक करेगा तो सी एच थ्री कहाँ आ जाएगा, ऊपर आ जाएगा। तो इसको कैसे लिखोगे आप, ये यहाँ बॉन्ड बना रहा है ऐसे, सी एच थ्री कहाँ आ जाएगा, ऊपर, यहाँ पे है कटायन बन जाएगा ऐसे। सो अगर इसको ध्यान से देखोगे तो आपको समझ आएगी बात। ये सिक्स मेंबर रिंग तो एज इट इज है, इसमें दो मिथाइल ग्रुप बिलो में थे वो भी एज इट इज है। यहाँ पे देखोगे ये सी एच थ्री है, ये देखो यहाँ से एक दो तीन चार पाँच छः और ये सात, सेवन मेंबर रिंग लिखनी है आप लोग, ऐसे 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 इस तरह से। कितने हो गए, तीन और चार सात हो गए। ये अबव में था। यहाँ पे देखोगे आपको समझ आएगी बात कि ये सी एच थ्री, ये प्लेनर कटायन होगा, कहीं से भी वाटर अटैक कर सकता है। आ, तो यहाँ पे सी एच थ्री है और यहाँ पे ओ एच आ जाएगा ऐसे। सिंपल है, आ गया क्वेश्चन का आंसर। तो इसकी स्टीरियोकेमिस्ट्री अबव कैसे आई, क्योंकि ये दो मिथाइल ग्रुप थे यहाँ पे, ये जो दोनों मिथाइल ग्रुप है ये दोनों अबव में है, तो जो रीअरेंजमेंट होगा वो बिलो से प्रिफर करेगा, इसलिए इन दोनों की स्टीरियोकेमिस्ट्री अबव लिखी है। तो ये एज इट इज क्वेश्चन आप आ सकता है आपके एग्जाम में। यही आपका क्या है, फाइनल प्रोडक्ट है। This question is from Clayden, Clayden की किताब में से ये क्वेश्चन है। सो ये एज इट इज क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। इन दोनों के तो, इन दोनों पे तो हमने कोई रिएक्शन की ही नहीं, इन दोनों मिथाइल पे तो कुछ हुआ ही नहीं है, तो उनकी स्टीरियोकेमिस्ट्री चेंज करने का कोई लॉजिक नहीं है, ठीक है। चलिए आगे, ओके, यहाँ देखिए थोड़ा ऐसे ही Wagner Meerwein rearrangement टाइप थोड़ा क्वेश्चन IIT JAM 2019 में आया हुआ था। इसमें एक ब्रोमिनेशन का भी क्वेश्चन है, वो भी बहुत अच्छा क्वेश्चन बनता है, वो आया नहीं अभी तक, वो भी आ सकता है, वो बताऊंगा मैं आपको, ठीक है। इसके बाद इसमें देखो क्वेश्चन कैसे आया था एमसीपीबीए की, अगर आपको पहले थोड़ी जानकारी होनी चाहिए, अगर नहीं पता है तो मैं आपको बता देता हूँ कि जनरली जब अल्कीन होती है, अल्कीन क्या करती है, अल्कीन होती है आपके पास ये डबल बॉन्ड होता है, इसमें अगर आप एमसीपीबीए डालोगे, एमसीपीबीए अगर डालोगे तो आपके पास क्या कम क्या होगा, यहाँ पे, यहाँ पे ऑक्सीजन है, हाइड्रोजन है, ऑक्सीजन है, यहाँ पे डबल बॉन्ड ओ है और यहाँ पे आर ग्रुप है। ऐसे आर ग्रुप मतलब यहाँ पे मेटाक्लोरो होता है, मेटाक्लोरो पर बेंजोइक एसिड होता है ये। एमसीपीबी क्या होता है, ऐसे स्ट्रक्चर होता है। जनरली क्या होता है आपके पास कंपाउंड में रिएक्शन में मैकेनिज्म कैसे होता है, ध्यान से समझो। जब अल्कीन होती है तो इसमें इपॉक्साइड बन जाता है, प्लस आपके पास मेटाक्लोरो बेंजोइक एसिड बन जाता है।
ऐसे मेटाक्लोरोबेंजोइक एसिड बन जाता है ऐसे। सो, यहाँ पे अगर ध्यान से समझोगे तो आपको बात समझ आएगी कि ये आपके पास कंपाउंड है ऐसे, ये डबल बॉन्ड ओ है ऐसे, ये हाइड्रोजन है, ये इसको न्यूट्रलाइज करेगा और यहाँ से लोन पेयर यहाँ पे अटैक कर देगी। अदरवाइज आप इसको ऐसे लिखोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं, ऐसे आप दिखा सकते हो। तो यहाँ पे जो प्रोडक्ट बनेगा वो कैसे होगा, ध्यान से समझो। ये आपका ऑक्सीजन है, ये हाइड्रोजन है, ये आपका ऑक्सीजन है, ये ऑक्सीजन है, आपका ये मेटाक्लोरोबेंजीन है। क्या हो रहा है, ये पाई बॉन्ड ब्रेक हो रहा है, ध्यान से समझो। पाई बॉन्ड ब्रेक होके कहां पे अटैक कर रहा है, ऑक्सीजन पे अटैक कर रहा है ऐसे। ऑक्सीजन क्या कर रहा है, इस बॉन्ड को ब्रेक कर रहा है ऐसे, इस बॉन्ड को ब्रेक कर रहा है ऐसे, इस बॉन्ड को ब्रेक कर रहा है ऐसे, इस OH को ले रहा है ऐसे, इस तरह से इस बॉन्ड को ब्रेक करके यहाँ पे बॉन्ड बना रहा है। इसी को आप कॉन्सर्ट, ये क्या होता है, कॉन्सर्टेड मैकेनिज्म होता है, इसी से आपकी इपॉक्सीडेशन होता है। इसमें इपॉक्साइड बन जाता है ऐसे, ये हाइड्रोजन को ले रहा है तो यहाँ पे क्या बन जाता है, OH आ जाता है इस तरह से, OH आ जाता है यहाँ पे डबल बॉन्ड O ऐसे। क्या बन गया भाई, मेटाक्लोरो बेंजोइक एसिड बन गया, एक इपॉक्साइड बन गया। सो सिंपल सी बात यह है कि जब आप अल्कीन के साथ एमसीपीबीए के रिएक्शन करते हो, उस अल्कीन का इपॉक्सीडेशन हो जाता है, प्लस मेटाक्लोरोबेंजोइक एसिड बन जा, मेटाक्लोरोबेंजोइक एसिड फॉर्म हो जाता है। तो आइए जरा इस क्वेश्चन को देखते हैं, यहाँ पे भी क्या है कहानी। एमसीपीबीए डालोगे तो एमसीपीबीए में क्या होगा, एमसीपीबीए में आपका इस कंपाउंड का, इसको जरा ऊपर लिखो, इस कंपाउंड का क्या हो जाएगा, एमसीपीबीए डालने पे आपके कंपाउंड में क्या बन जाएगा, आपके कंपाउंड में बन जाएगा, कंपाउंड में इपॉक्साइड बन जाएगा ऐसे, ये OH, ये CH3, CH3 इस तरह से। और जैसे कि मैंने कहा अल्कीन के साथ एमसीपीबीए की रिएक्शन होके इपॉक्सीडेशन हो जाता है, इपॉक्सीडेशन के बाद आपका मेटाक्लोरो बेंजोइक एसिड फॉर्म हो जाता है। तो यहां पे आप समझ सकते हो कि बेंजोइक एसिड जो होगा एज ए एच प्लस का काम करेगा और ये ऑक्सीजन की इलेक्ट्रॉन पेयर इस पर अटैक करेगी। तो इस पर अटैक करने के बाद जो प्रोडक्ट बनेगा देखो कैसे बनेगा, ऐसे ऐसे C H three C H three इस तरह से। क्या होगा आगे, आगे देखो थ्री मेंबर रिंग पहले ही स्ट्रेन कंपाउंड होता है, स्ट्रेन रिंग होती है, और उसी में इसने क्या किया, इसमें ऑक्सीजन के लोन पेयर ने प्रोटॉन पे अटैक कर दिया, तो ये डीलोकलाइज करेगा यहाँ पे। इसमें क्या होगा, इसमें ये लोन पेयर जो होगी वो यहाँ अटैक करेगी, इसको ओपन कर देगी। ध्यान से देखो ये डबल बॉन्ड वो बना रहा है, ये लोन पेयर इस पे अटैक कर रही है, इसको ओपन कर रही है, तो क्या हो रहा है समझना ध्यान से। ये एज इट इज है भाई, डब्ल्यू ये एज इट इज है, ये ऊपर का भी एज इट इज है, यहाँ पे दो C S three as it is है। यहाँ पे क्या है, ओ एच है, वो डबल बॉन्ड ओ बना रहा है ऐसे। ये देखो ये जो बॉन्ड है ना, ये बॉन्ड भी एज इट इज है इसका, बस क्या हुआ है ये डबल बॉन्ड बना है और ये बॉन्ड इस कार्बन ने इस कार्बन के साथ बॉन्ड बना दिया है ऐसे, और इसने C H two O H बना दिया ऐसे। समझ आई बात? यहां से बस ये डबल बॉन्ड वो बन रहा है, ये बॉन्ड टूट रहा है और ये इसने इस पर अटैक करके ये बॉन्ड बना दिया और ये C H two O H बन गया ऐसे। यहाँ पे H प्लस आप दिखा सकते हो, पर H प्लस हमने निकाल दिया है तो H प्लस दिखाओगे बाद में निकाल दोगे, सेम ही स्टेप है, ठीक है। अब ऐसे केस में क्या करना है, ऐसे केस में जब आपको रीराइट करना होगा आप सबसे पहले नंबरिंग करोगे, ढूंढोगे सिक्स मेंबर रिंग कहाँ पे। जैसे कि मैं ढूंढ रहा हूं, कार्बोनिल से शुरुआत करता हूं, एक दो तीन चार पांच, ये ब्रिज हेड है और एक को कनेक्टेड नहीं है, वन को कनेक्टेड नहीं है, तो लेके जाओगे तो जहां से लाओगे वहां पे जोड़ना पड़ेगा, तब तो रिंग बनेगी सिक्स। सो वन और सिक्स का बॉन्ड यहाँ पे, सो सिक्स मेंबर रिंग तो है, सेवन मेंबर रिंग का ब्रिज भी है जो टू और फाइव के बीच में है। सो इसको रीराइट करोगे तो आपको समझ आएगी बात। तो सिक्स मेंबर रिंग है और उसमें ब्रिज भी है, ब्रिज को हमने नंबर दिया है सेवन नंबर। ये किसके बीच में, टू और फाइव के बीच में, तो ये टू और ये फाइव है, टू और ये फाइव है। सिक्स नंबर का जो कार्बन है उस पर दो सी एच थ्री है, ये लिख लिया हमने। और जो वन नंबर का कार्बन है वहां पे डबल बॉन्ड वो है, ये भी लिख लिया हमने। जो टू नंबर का कार्बन है उसमें C H two O H है, ये भी लिख लिया हमने। और जो थ्री नंबर का कार्बन है और फोर नंबर का कार्बन है उस पर कुछ नहीं है, प्रोडक्ट ही आ गया हमारा, प्रोडक्ट ही आ गया। तो यही क्या है आपका फाइनल प्रोडक्ट है। और इसी को पूछा गया था जैम 2000, यहाँ पे लिखा है क्या? हाँ लिखा हुआ है बिल्कुल। इसी को पूछा गया था आपका कहाँ पे, इसी को पूछा गया था जैम 2019 में। समझ में आ रही होगी बात, ठीक है। बड़ा ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, बस नंबरिंग का खेल है। नंबरिंग अगर आ गई तो ऐसे टाइप्स के क्वेश्चन इजीली हो जाएंगे। Practice is the solution, practice is the solution. Numbering करके प्रैक्टिस और नंबरिंग आपको करनी होगी। आगे देखते हैं, देखो सेमी पिनाकोल टाइप rearrangement के कुछ क्वेश्चन है। पिनाकोल में हमने डिस्कस किया था पिनाकोल rearrangement, उसमें फ्रेगमेंटेशन के एग्जांपल लेक्चर नंबर थ्री में हमने डिस्कस किए थे, तो बहुत ही अच्छे अच्छे मैंने एग्जांपल उसमें लिए थे। आज के इसमें देखो यहाँ पे जो सेमी पिनाकोल टाइप rearrangement होगा कैसे, ये सारे rearrangement का लेक्चर है आज। इसमें हमने तो तीन ही rearrangement के आई थिंक थंबनेल पे नाम लिखे, उससे ज़्यादा rearrangement हम डिस्कस करने वाले हैं।
टोसिल क्लोराइड डालोगे तो जब भी जैसे क्या होता है ना, अल्कोहल होता है आर ओ एच, इसमें अगर आप टोसिल क्लोराइड पिरिडीन डालते हो तो ये आर ओ टी एस बन जाता है, टोसाइलेशन हो जाता है। सो यहाँ पे अगर ध्यान से समझोगे बात को तो आपको समझ आएगी कहानी क्या होती है। इसमें, इसमें कहानी ऐसे होती है कि वो टोसाइलेशन बन जाता है। इसकी जो टोसाइलेशन की ऑर्डर होती है वो प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी होती है। मतलब सही पे कहीं पे अगर आपके पास दो ऑप्शन है, जैसे कि यहाँ पे टर्शरी और प्राइमरी ऑप्शन है, सो टोसाइलेशन किसका होगा सबसे पहले? सबसे पहले टोसाइलेशन होगा आपके ओ टी एस प्राइमरी का, यहाँ पे ये एज इट इज। इसके बाद क्या होगा बेटा, इसके बाद ये आपका यहाँ से एक्सपांड कर जाएगा, ये यहाँ से डीलोकलाइज करके इसको निकाल दिया जाएगा। तो इसमें जो प्रोडक्ट बनेगा डबल बॉन्ड ओ, एक ऐसे है ये, यहाँ पे दो मिथाइल है। अब ये क्या कर रहा है, ये आपका इसके साथ बॉन्ड बना लिया ऐसे। नंबरिंग कर लो, गड़बड़ हो गई तो नंबरिंग कर लो, बहुत ही इजी तरीका है। एक दो तीन चार पाँच छः और ये सात। क्या हो रहा है, एक नंबर पे डबल बॉन्ड वो बन रहा है, दो तीन, तीन नंबर पे ब्रिजहेड कार्बन है, चार पाँच छः और सेवन नंबर पे ओ टी एस को निकाल के सिक्स और सेवन का बॉन्ड बन गया। बट वन और सिक्स का बॉन्ड भी क्या हो चुका है, बन चुका है। यहाँ पे वन, वन और सिक्स का बॉन्ड ब्रेक हो चुका है और सिक्स और सेवन का बॉन्ड फॉर्म हो चुका है। ठीक है, तो ये क्या था आपका सेमी पिनाकोल। इसी को क्या कहते हैं हम, इस टाइप के रिएक्शंस को सेमी पिनाकोल, इस टाइप के रिएक्शंस को कहते हैं सेमी पिनाकोल rearrangement, rearrangement कहते हैं, सेमी पिनाकोल rearrangement कहते हैं। ठीक है, सेमी पिनाकोल rearrangement कहते हैं। ये क्वेश्चन करो जरा, ये भी क्लेडन का ही क्वेश्चन है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में से कुछ क्वेश्चंस ले रहा हूं, इसमें से कुछ क्वेश्चंस एग्जाम में आ भी चुके हैं। ठीक है, देखो यहाँ पे अगेन टर्शरी और सेकेंडरी है, तो किसका टोसाइलेशन होगा, अगेन ऑर्डर होगी प्राइमरी सेकेंडरी टर्शरी, तो सेकेंडरी और टर्शरी में से सेकेंडरी का होगा। ठीक है, सेकेंडरी और टर्शरी में से सेकेंडरी का होगा। तो इसमें अगर आप टॉसिल क्लोराइड पिरिडीन डालोगे ऐसे, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे O H, O T S बन जाएगा ऐसे, और ये ओ एच बन जाएगा ऐसे। टॉसिल क्लोराइड का मैकेनिज्म आपको पता होगा, ये मैं कंसीडर करके चल रहा हूँ। ठीक है, अगर नहीं पता होगा तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट में बता सकते हो, मैं अगले क्लास में डिस्कस कर लूंगा। ठीक है, चलिए आगे बोलो। सी ए सी ओ थ्री डालोगे तो सी ए सी ओ थ्री क्या करेगा, ओ सी ओ थ्री माइनस है, टू माइनस होता है एक्चुअली ये, सी ओ थ्री ऐसे। ये क्या करता है, हाइड्रोजन लेगा यहाँ पे, या डबल बॉन्ड बनाएगा, यहाँ से यहाँ माइग्रेट करेगा, इसको निकाल देगा, सेमी पिनाकोल टाइप रीअरेंजमेंट होगी। सो इसमें अगर ध्यान से समझोगे तो आपको कहानी समझ आएगी क्या ये रिंग का एक्सपांशन हो रहा है, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, इस रिंग का एक्सपांशन हो रहा है, तो ये एज इट इज। यहाँ पे क्या बन रहा है, डबल बॉन्ड वो बन रहा है, यहाँ पे क्या बन रहा है, यहाँ पे डबल बॉन्ड ऐसे, इसने इस पे अटैक किया, इसको निकाल दिया, बाकी तो खेल एज इट इज है, बाकी तो सब कुछ एज इट इज है बेटा, बाकी सब कुछ एज इट इज है। ठीक है, बोलो क्लियर है बात। तो यहाँ पे क्या होगा आपका, पहले टोसाइलेशन हो जाएगा, ए प्रोडक्ट बन जाएगा, then C A C O three होगा, बी प्रोडक्ट बन जाएगा। ठीक है, बी प्रोडक्ट बन जाएगा। बोलो क्लियर है बात, बहुत ही सिंपल यहाँ पे रिएक्शन है। This is again question from Clayden, Clayden में से ही क्वेश्चन है ये, एग्जाम में आ सकता है। यहाँ पे देखोगे ये अगेन क्वेश्चन है आपका क्लेडन से, सेमी पिनेकोल rearrangement टाइप का क्वेश्चन है। यहाँ पे देखोगे एच जी एन ओ थ्री डालोगे, H G N O three again आपका क्या हो जाएगा, आयोडीन के साथ एच जी प्लस आपका रिएक्शन करके इसको निकाल के लेके जाएगा। तो इसको जब ये निकाल के लेके जाएगा तो ये ग्रुप यहाँ माइग्रेट कर जाएगा ऐसे, और इसमें एक दो तीन चार पाँच छः सिक्स मेंबर रिंग बनाएगा। इसमें क्या बनाएगा, सिक्स मेंबर रिंग बनाएगा ऐसे। एक नंबर आपका ये, दो नंबर कहाँ पे है भैया, ये तो फिर आपका स्टेबलाइज करेगा इसको, बॉन्ड ब्रेक करोगे तो, तो ये डबल बॉन्ड ओ ऐसे, इसको आप ऐसे लिखो या दूसरे तरीके से भी आप लिख सकते हो, इसको आप दूसरे तरीके से भी लिख सकते हो, जैसे कि यहाँ पे लिख सकते हो आप इसको। और एक नंबर किसको दे सकते हो, क्योंकि ये दो नंबर है ना, एक नंबर आप दे सकते हो इसको, मतलब ये बॉन्ड बनाए इसने, इसके साथ बॉन्ड बनाया एक, और ये क्या है आपका, ये दो है, ये तीन है, ये चार है, ये पांच है और छह। आपको छह और सात के बीच में बॉन्ड बनाना है तो आप जिस तरह से भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। छह और सात के बीच में बॉन्ड बनाना, छह और एक के बीच में बॉन्ड बनाना है तो ऐसे बना दिया। थ्री और फाइव में अगर देखोगे, थ्री और फाइव में अगर देखोगे तो आपको समझ आएगी बात, ऐसे ऐसे प्रोडक्ट बन जाएगा। ये ब्रिज है, ठीक है, थ्री और फाइव के बीच में ब्रिज था, तो यही क्या होगा आपका फाइनल प्रोडक्ट होगा यहाँ पे ऐसे। बोलो क्लियर है बात, यही आपका क्या है, फाइनल प्रोडक्ट है आपका यहाँ पे ऐसे।
वाइट कलर, तो ये बनेगा, इसकी यही क्या है आपका सेम फाइनल प्रोडक्ट है। इसको मिटा ही देते हैं, क्यों हम स्लाइड भर के रख रहे हैं ऐसे, ठीक है, क्लियर है बात, बोलो। बहुत ही सिंपल ये रिएक्शन है। सेमी पिनेकोल टाइप रिएक्शन से तीनों रिएक्शंस में CSIR NET के लिए बोल रहा हूँ, जो जैम और cuet pg के स्टूडेंट्स है उनके लिए नहीं होंगे, ठीक है। आगे देखिए, देखो Demjanov rearrangement, what is the Demjanov rearrangement? Demjanov rearrangement क्या होती है बेटा? देखो सिंपल सी बात है, हमने एक जनरेशन पढ़ा था, कार्बोकैटायन जनरेशन पढ़ा था हमने कार्बोकैटायन बनाने का, that is your R N H two है। इसमें अगर आप N A N O two H C L डालोगे, N A N O two H C L अगर डालोगे तो आपको समझ आएगी बात कि यह आर एन टू प्लस बना देता है, और ये तब तक स्टेबल रहेगा जब तक इसका टेम्परेचर लेस देन फाइव रहेगा। मोर देन फाइव टेम्परेचर बना दिया, एन टू भाई छू मंतर हो जाएगा, आपका बना देगा कटायन, आपका क्या बना देगा कटायन। तो सेम एग्जाम्पल यहाँ पे N N O two H C L, इसीलिए जनरेशंस पता होनी चाहिए आपके, आधे रिएक्शन तो वही खत्म हो जाती है। N A N O two H C L अगर आप डालोगे, इसके लिए इसका मैकेनिज्म जिसको पता नहीं होगा, इसी सीरीज का कार्बोकैटायन सीरीज का लेक्चर नंबर वन आपके लास्ट रिएक्शन आप देख सकते हो, वहां पे आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो यहां पे क्या बन जाएगा, पॉजिटिव चार्ज। यहां पे देखोगे निकलेगा तो क्या बनेगा बेटा, ये बन जाएगा आपका कटायन। यहां पे ऐसे रिंग एक्सपांड करोगे, दो पॉसिबिलिटी, वैसे रिंग एक्सपांशन की भी पॉसिबिलिटी है, एक दो तीन चार पाँच छः। यहाँ पे देखोगे एक दो तीन चार पाँच छः, तो पाँच और छः का आपका यहाँ पे है एक दो तीन चार पाँच छः। सो वन पे क्या बन गया, कटायन बन गया यहाँ पे, एच टू ओ इस पे अटैक कर देगा ऐसे, तो यहाँ पे जो प्रोडक्ट बन जाएगा वो कुछ ऐसे बन जाएगा। रिंग एक्सपांशन प्रीफर करेगा, रिंग एक्सपांशन आपका क्या होगा, मेजर प्रोडक्ट होगा, क्योंकि फाइव से सिक्स जा रहा है, फाइव में बॉन्ड एंगल होता है वन जीरो एट, सिक्स में बॉन्ड एंगल होता है one zero nine, that is ideal for tetrahedral. तो ये प्रीफर करता है कि सिक्स मेंबर रिंग में कन्वर्ट हो जाए। तो इसमें मेजर प्रोडक्ट क्या होगा आपका, मेजर प्रोडक्ट होगा आपका ये आपका alcohol, that is secondary alcohol on cyclohexane. यहां पे देखोगे फोर मेंबर रिंग है, अगेन फोर मेंबर रिंग में क्या होगा, this is known as what, Demjanov rearrangement, this is known as what, Demjanov rearrangement. NaNO2HCl then H2 add किया जाएगा। फोर मेंबर रिंग में भी सेम कहानी है आपका, NaNO2HCl डालोगे तो क्या हो जाएगा, तो आपके कंपाउंड में हो जाएगा यहाँ पे N2 plus, इसको निकाल दिया जाएगा, ऐसे इसको यहाँ पे एक्सपांड करेगा तो क्या बन जाएगा, five member ring, one two three four five, one two three four five. One पे क्या आएगा, पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, एच टू ओ डालोगे, एच टू ओ डालोगे तो आपके कंपाउंड में क्या बन जाएगा, एच टू ओ डालोगे तो आपके कंपाउंड में बन जाएगा ओ एच एस, ओ एच एस, ठीक है, सिंपल है। ऐसे ही अगर आप सेम कहानी करोगे थ्री मेंबर रिंग के लिए तो उसमें एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, तीन प्रोडक्ट मिलते हैं, एक नहीं, दो नहीं, तीन प्रोडक्ट मिलते हैं। देखो कैसे मिलते हैं तीन प्रोडक्ट। आपने कटायन स्टेबिलिटी में ये पढ़ा होगा, N N O two H C L डालोगे, आपको पता है N N O two H C L डालने पे आपका कंपाउंड में क्या बन जाएगा, एन टू बन जाएगा, C H two N triple bond N plus ऐसे more than five degree Celsius temperature होगा तो ये निकल जाएगा, बन जाएगा कटायन इस तरह से, बन जाएगा कटायन इस तरह से। सो अगर आप इसमें एच टू ओ डालोगे ये स्टेबल होता है, इसमें एच टू ओ डालोगे तो सिंपल आपका ये अल्कोहल बन जाएगा इस तरह से, ये स्टेबल होता है। आपको ये भी पता है ये कटायन स्टेबल होता है, साइक्लोप्रोपिल के नेक्स्ट वाला जो कटायन होता है स्टेबल होता है, बट फिर भी ये क्या करता है, रिंग एक्सपांशन कर सकता है। सो रिंग एक्सपांशन करेगा तो आपके कंपाउंड में क्या हो जाएगा, ये आर डॉट ई डॉट मतलब क्या, रिंग एक्सपांशन। ऐसे आपके कंपाउंड में एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, यहाँ पे ऐसे है। सो एक नंबर के कार्बन पे क्या हो जाएगा, कटायन बन जाएगा ऐसे, एक नंबर के कार्बन पे क्या हो जाएगा, कटायन बन जाएगा इस तरह से, ठीक है। सो ये कटायन बन जाएगा। सो इसमें अगर ध्यान से समझोगे तो आपके कंपाउंड में क्या होगा, इसमें एच टू ओ डालोगे ये आपका ओ एच बन जाएगा ऐसे। आपको ये पता है कि ये सिग्मा रेजोनेंस से, डांसिंग रेजोनेंस से आपका ये क्या करता है, स्टेबलाइज करता है। आपने देखा होगा इसको, इसके बारे में आपने पढ़ा होगा तो आपको पता होगा, जीओसी में पढ़ा होगा। सो ये कटायन क्या करता है, डांसिंग रेजोनेंस से इसको स्टेबलाइज करता है ऐसे। तो इसमें जो कंपाउंड बन सकता है डबल बॉन्ड ऐसे, ये कटायन बन सकता है। इसमें भी अगर आप एच टू ओ डालोगे तो आपके कंपाउंड में प्रोडक्ट बन सकता है ये। सो ये रिएक्शन वो रिएक्शन है जो प्रूव करती है कि इस तरह से कटायन को स्टेबलाइज किया जाता है, सच में ऐसे होता है, ये रिएक्शन प्रूव करती है। रिंग एक्सपांशन भी पॉसिबल है, इसलिए मेजर प्रोडक्ट तो रिंग एक्सपांशन का ही मिलता है, बट लगभग आसपास आपको ये भी मिल जाता है 46%, क्योंकि ये कटायन क्या होता है, स्टेबल कटायन होता है। इस कटायन से कंपैरिजन में स्टेबल होगा, बट इसमें ये क्या करना चाहता है, रिंग एक्सपांशन कर रहा है, क्योंकि स्ट्रेन रिलीज हो जाएगा। और स्ट्रेन रिलीज होकर अगर रिएक्शन होगी तो इसका मतलब है कि ये मेजर प्रोडक्ट बनेगा। ये तो इसलिए बना क्योंकि ये स्टेबल कटायन था, ये 5% बन रहा है, इट इज जस्ट इंडिकेशन कि सच में रिंग ब्रेक होके ऐसे कटायन को स्टेबलाइज किया जाता है। अब इस, इसको कटायन को अगर आप क्या करोगे, इस कंपाउंड का यील्ड अगर बढ़ाना होगा तो इसमें आपको कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा देखिए जरा, आपके पास कंपाउंड देखो क्या है। अच्छा ये क्वेश्चन कौन सा है, ये आपका Demjanov का है, ठीक है। तो पहले इसको कर लेते हैं, फिर मैं उसका यील्ड बढ़ाता हूँ। ये भी गेट में आ चुका है क्वेश्चन, गेट में क्वेश्चन आ चुका है, देखो कैसे है। आपके पास कंपाउंड है इस तरह से, N N O two H C L डालोगे, इसको निकाल दिया जाएगा, क्या होगा, सी एच टू प्लस बन जाएगा ऐसे। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये यहाँ पे रिंग एक्सपांड हो जाएगा, ठीक है, रिंग एक्सपांड कर जाएगा। 5 मेंबर से 6 मेंबर, 1 2 3 4 5। आप इस साइड से करो, इस साइड से करो, दोनों सेम है। जनरली अगर सब्सटीट्यूशन आ जाता है तो जो मोर इलेक्ट्रॉन रीच, कटायन क्या है, डेफिशिएंट है, सो जो मोर इलेक्ट्रॉन रीच होगा वो क्या करेगा, माइग्रेट करेगा। सो यहाँ पे अगर देखोगे तो आपको समझ आएगी बात, 1 2 3 4 5 और ये 6, 5 नंबर का कार्बन 6 नंबर के कार्बन से अटैच हो गया, एक नंबर पे क्या आ गया, कटायन आ गया। आप इस साइड से करते तो भी सेम था, इस साइड से करते तो भी सेम था, यहाँ पे या यहाँ पे, दोनों जगहों पे कहीं पे भी आपको दे सकता है। एच टू ओ दिया है, इस पे अटैक करेगा, कंपाउंड बना देगा कुछ इस तरह से, वो एच टू पॉजिटिव बनेगा ऐसे, पहले ये एच टू ओ निकल जाता है, ठीक है, ये यहाँ से एक प्रोटॉन जो होता है वो एच टू ओ को, एच टू ओ का प्रोटॉन ले लेता है एच टू ओ, तो इसमें जो कंपाउंड बन जाता है वो कुछ ऐसे बन जाता है, फाइनल जो प्रोडक्ट बनेगा ओ एच इस तरह से, ठीक है। तो सिंपल आपको कहानी है, वही जो हमने पढ़ा हुआ है वही अप्लाई करना है। दैट इज ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल में एसिड ऐड करो, कार्बोकैटायन बनेगा, कार्बोकैटायन रिंग एक्सपांशन पॉसिबल होगा, रिंग एक्सपांशन करेगा, कॉन्ट्रैक्शन पॉसिबल होगा, कॉन्ट्रैक्शन करेगा, रीअरेंजमेंट पॉसिबल होगा, रीअरेंजमेंट करेगा। और अगर रीअरेंजमेंट करने के बाद अगर आपका कटायन बनता है तो उस स्टेबल कटायन बनता है, उस पर वो रिएक्शन करेगा और आपका डायरेक्टली प्रोडक्ट बन जाएगा इस तरह से। इंट्रामोलिकुलर, इंटरमोलिकुलर, लास्ट स्टेप होगी एलिमिनेशन। तो यहाँ पे पहले एडिशन पॉसिबल थी तो एच टू ने पहले एडिशन कर दी। अब हमारी चर्चा चल रही थी कि इस प्रोडक्ट का यील्ड अगर बढ़ाना है तो कैसे बढ़ा सकते हैं, इसका यील्ड अगर बढ़ाना है तो कैसे बढ़ा सकते हैं। सो, यहाँ पे अगर आप रिएक्शन करोगे, जैसे सेम ही कंपाउंड है, इसमें भी तीनों पॉसिबिलिटीज है, बट H प्लस अगर आप डालते हो, एच बी आर डालते हो, सो ये क्या करता है, R R O H two positive इसमें, तो आपके कंपाउंड में क्या बन जाएगा, इस तरह से रिंग एक्सपांशन करेगा यहाँ पे ऐसे, तो जो अल्कीन जो बनेगा यहाँ पे, जो अल्कीन बन रहा है ये कौन सा बन रहा है, ट्राया सब्स्टिट्यूटेड स्टेबल अल्कीन बन रहा है, ट्राया सब्स्टिट्यूटेड स्टेबल अल्कीन बन रहा है। तो ये क्या करेगा, इस कटायन को स्टेबल, स्टेबल अल्कीन बनने की वजह से ये कटायन बनने के चांसेस बढ़ जाएंगे। दूसरी बात, जो बी आर माइनस है वो बल्कि न्यूक्लियोफाइल होता है, तो ये बी आर माइनस भी क्या करेगा, प्रीफर करेगा कि आपके इस कटायन पे अटैक करे। इसीलिए यहाँ पे जो प्रोडक्ट बनेगा, इसीलिए यहाँ पे जो प्रोडक्ट बनेगा वो कुछ इस तरह से होगा। इसको आप ऐसे लिख सकते हो, आर आर, यहाँ पे बी आर आ जाएगा ऐसे। समझ आ रही बात? तो इसमें बी आर आ जाएगा इस तरह से। समझ आई बात क्या है? बात यह है कि जो थर्ड प्रोडक्ट बन रहा था, और ये मेजर होगा, ऐसे नहीं कि रिंग एक्सपांशन वाला मेजर होगा, ये मेजर होगा। अगर इसको आपको मेजर बनाना होगा, कौन से कंपाउंड को, यहाँ पे जो फाइव परसेंट मिल रहा था वो हमने वहां पे मेजर बना दिया, तो इसको अगर मेजर बनाना होगा तो इसमें क्या करना पड़ेगा, इसमें आपको ब्रेक करके जो अल्कीन बनेगी वो भी स्टेबल होना चाहिए और जो न्यूक्लियोफाइल है वो भी क्या होना चाहिए, बल्कि होना चाहिए, मतलब वो उस पर अटैक ना करे। ठीक है, इस रिएक्शन का नाम क्या नाम होता है इसका, जुबलैंड साइक्लोप्रोपिल, ऐसे कुछ तो नाम होता है इसका रिएक्शन का। ठीक है, ठीक है, मैं बताऊंगा आपको नाम जब मुझे याद आ जाएगा। एग्जाम्पल देखते देखो क्या है, एग्जाम्पल देखो क्या है, सिंपल एग्जाम्पल है, एच बी आर डालोगे आपके कंपाउंड में, प्रोटॉन ले लेगा ऐसे, क्या बनाएगा, सिंपल कहानी, वही कहानी है, ओ एच टू पॉजिटिव से कटायन बन जाएगा यहाँ पे ऐसे, ये बॉन्ड ब्रेक होगा, पी एच पी एच इस तरह से, बी आर माइनस अटैक करेगा यहाँ पे ऐसे, ऐसे प्रोडक्ट बन जाएगा मेजर। सेम यहाँ पे, सेम यहाँ पे आएगा, सेम यहाँ पे बनेगा। तो ये आप होमवर्क कर सकते हो, मैं डायरेक्टली प्रोडक्ट बना देता हूँ, आप मैकेनिज्म घर पे कर सकते हो, आप मैकेनिज्म घर पे कर सकते हो। यहाँ पे बी आर आ जाएगा, ऐसे भी लिख सकते हो आप बी आर, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है, ऐसे कोई ज़रूरी नहीं कि ऐसे ही लिखना है कि आप बना के, ये मिथाइल है, ये इथाइल है, ऐसे भी बी आर लिख सकते हो आप, कोई दिक्कत नहीं। इनका मैकेनिज्म आपको घर पे लिखना है, ठीक है, इसका मैकेनिज्म आपको घर पे लिखना है। ये देखो, ये क्वेश्चन आया था CSIR NET में, CSIR NET में आया हुआ था, कौन से साल में आया था मुझे एग्जैक्ट रिमेंबर नहीं है, बट CSIR NET में ही आया हुआ है। मैंने एग्जाम दी थी और मैंने किया था ये क्वेश्चन, बड़ा ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, मैंने पढ़ाया भी था ये उस टाइम, मैंने पढ़ाना भी स्टार्ट कर दिया, तो मैंने पढ़ाया था कि ऐसे क्वेश्चन आ सकता है, बड़ा ही इंपॉर्टेंट है। इसका नाम मुझे याद नहीं आ रहा है ना, तो इस रिएक्शन का एक नाम है, इस रिएक्शन का एक नाम है, तो आप ये करो, तब तक मैं आपको नाम बताता हूँ। ये क्वेश्चन करो आप, अरे सिंपल है ना, वही तरीका आपको अप्लाई करना है, बिल्कुल सेम टू सेम वही तरीका आपको अप्लाई करना है, बिल्कुल same to same. Just a second में नाम बता रहा हूँ, बड़ा सा नाम है इसका, साइक्लोप्रोपिल rearrangement है। आपके पास पूरे सौ सेकेंड्स हैं, कितने भाई, एक मिनट चालीस सेकेंड है आपके पास पूरे। बड़ा नाम है इसका, ठीक है। <coughs> कोलिन कोविच एक रिएक्शन होती है, बहुत पॉपुलर रिएक्शन है, उसमें भी साइक्लोप्रोपिल इन्वॉल्व होता है। तो दो मिनट आपके समाप्त हो चुके हैं और मुझे अभी तक नाम नहीं मिला है, ठीक है। तो होप आपने ये क्वेश्चन कर लिया होगा। नाम तो मुझे नहीं मिल रहा है, सो नाम अगर मुझे मिल जाएगा तो बड़ा अच्छा काम हो जाएगा। देखो भाई, जूलिया ब्रूटलैंड्स जे से होगा इसका नाम, जूलिया ब्रूटलैंड साइक्लोप्रोपिल rearrangement, ऐसा कुछ तो नाम है, सही है बिल्कुल, याद आ गया मुझे। नाम भी देख लेता हूँ, जूलिया कहाँ है भाई, इसका नाम होता है देखो जूलिया ब्रूटलैंड, नहीं मिल रहा है मुझे बट मुझे याद आ गया, that is your Julia Brundtland cyclopropyl rearrangement. ऐसे ही कुछ होता है, थोड़े बहुत स्पेलिंग आगे पीछे हो सकती है, ठीक है। This is known as what, Julia Brundtland's cyclopropyl rearrangement, Julia Brundtland cyclopropyl rearrangement इसका नाम होता है, बड़ा सा नाम है, मैंने कहा था। तो यही आपके रिएक्शन है। इसमें भी क्या होगा, सेम ही कहानी है भाई, इसमें भी तो सेम ही कहानी है। ये triple bond as it is, ये triple bond as it is यहाँ पे है, ये डबल बॉन्ड है ऐसे, ये आपको बी आर आ जाएगा यहाँ पे ऐसे, सिंपल है। तो ये ब्रेक हो जाएगा, बी आर आ जाएगा वहां पे ऐसे। जब भी ये ट्राया सब्सटीट्यूटेड अल्किन बनेगा ना तब प्रीफर करेगा ऐसे ही प्रोडक्ट, ठीक है। ट्राया या टेट्रा सब्सटीट्यूटेड अल्किन अगर बनेगा तो यही प्रोडक्ट प्रीफर करेगा। आगे देखिए जरा Tiffeneau Demjanov rearrangement. Demjanov rearrangement क्या था, उसमें सिर्फ एन एच टू था, ओ एच नहीं था। Tiffeneau Demjanov rearrangement में आपका ओ एच प्रेजेंट होगा और यहाँ पे एच टू ओ प्रेजेंट नहीं होगा। जैसे कि देखो N N O two H C L डालोगे तो आपको पता है क्या बनेगा, आपका बनेगा फाइव मेंबर रिंग, तो एज इट इज यहाँ पे एन टू प्लस बन जाएगा। ये क्या करेगा, ध्यान से सुनो, ये डीलोकलाइज करेगा, इसको एक्सपांड कर देगा ऐसे, इसको निकाल देगा। तो एक दो तीन चार पाँच और ये छः, तो सिक्स मेंबर रिंग बन जाएगा। डबल बॉन्ड ओ बन रहा है ऐसे, यहाँ पे एक दो तीन चार और ये पाँच, पाँच नंबर किससे जुड़ रहा है, छः नंबर से, ये छः नंबर से जुड़ रहा है, छः वन से अटैच है, तो सिक्स ऐसे। ये पॉजिटिव निकल जाएगा यहाँ से, तो आपके कंपाउंड में बन जाएगा ऐसे, इस तरह से डबल बॉन्ड ओ। बोलो क्लियर है बात? बिल्कुल डबल बॉन्ड ओ बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए बात। चले आगे बोलो, क्वेश्चन देखोगे फाइव मेंबर रिंग है जिसमें C H two N H two है, ओ एच है, तो सिक्स मेंबर कीटोन बन गया। अब देखो सिक्स मेंबर रिंग है जिसमें C H two N H two है, ओ एच है, तो यहाँ पे क्या बनेगा, सेवन मेंबर कीटोन बन जाएगा ऐसे, सेवन मेंबर कीटोन बन जाएगा इस तरह से। तो यहाँ पे अगर ध्यान से समझोगे बात तो आपको क्लियरिटी आएगी बिल्कुल। देखो कैसे होगा, N A N O two H C L डालोगे तो आपको समझ आएगी कहानी क्या। ओ एच है, C H two N two plus है, इसको निकाल दिया जाएगा तो आपके कंपाउंड में क्या बनेगा, कटायन।
C H two plus. यहां पे देखोगे आपके पास ये रिंग एक्सपांड कर जाएगा, डबल बॉन्ड ओ ऐसे बन जाएगा। नंबरिंग कर लो, एक दो तीन चार पाँच छः, छः और सात का बॉन्ड बन रहा है, ये देखो छः और सात का बॉन्ड बन गया, एक दो तीन चार पाँच, एक और छः का बॉन्ड तो टूटेगा तभी तो छः और सात का बॉन्ड बनेगा, ठीक है। तो ये ऐसे आप कन्वर्ट कर सकते हो। इसमें क्वेश्चन क्या आता है, देखो क्वेश्चन क्या है, बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। अगर आपके पास कंपाउंड है, एक्चुअली मैंने आंसर लिख रखा है यहाँ पे, मुझे क्वेश्चन ये पूछना था कि मेरे पास अगर कंपाउंड ऐसे है फाइव मेंबर रिंग और उसको अगर मुझे सिक्स मेंबर रिंग कीटोन में कन्वर्ट करना है तो मैं कैसे करूंगा। सो आपको ये तो पता है, अरे पहला एग्जांपल हमने देखा ना Tiffeneau Demjanov rearrangement में, आपको ये पता है कि इसमें अगर N A N O two H C L डालोगे तो ये प्रोडक्ट बन जाता है, ये आपको पता है। बस ये बनाना है अभी, तो ये कैसे बनाओगे, एच सी एन डालोगे भाई, एच सी एन डालेंगे, देखो क्या होगा, एच सी एन में एच प्लस का सोर्स है आपका, तो ये एच प्लस का सोर्स क्या बन जाएगा, एच सी एन डालोगे तो एच प्लस के सोर्स में क्या बन जाएगा, double bond O hydrogen plus यहाँ पे बन जाएगा ऐसे, सी एन माइनस आएगा, सी एन माइनस आएगा, इसको ओपन कर देगा तो यहाँ पे प्रोडक्ट बन जाएगा, किस तरह से बनेगा, ओ एच सी एन ऐसे। आप इसमें लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्रेट डालोगे तो आपका C H two C N से अगर आपके पास क्या है आर सी एन है, तो इसमें अगर आप लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्रेट अगर डालते हो तो R C H two N H two बन जाता है, C H two N H two बन जाता है ऐसे, ठीक है, C H two N H two बन जाता है इस तरह से। क्लियर है बात बोलो, तो इस तरह से ये बन जाएगा, एन एच टू कन्वर्ट हो जाएगा इसमें। ये हमने देखा था पहला एग्जाम्पल डिमेज Tiffeneau Demjanov rearrangement का, ठीक है। तो इस तरह से इसी में क्वेश्चन आगे बढ़ता है कि भैया अगर मुझे ये करना है इससे, तो आप बताओ अभी, आप बताओगे अभी ऐसे ऐसे कन्वर्ट करना, ये तो इजी है, चलो ठीक है। तो ये तो हुआ पहला मेथड, इसके अनादर कोई मेथड अगर होगा तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, बहुत ही ईजी है। और एक मेथड है इसके लिए, तो वो बहुत ईजी है, वो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, ठीक है। अनादर मेथड कौन सी मेथड है भाई, दूसरी मेथड है आपका, दूसरी मेथड आपको बतानी है कौन सी होगी। और एक मेथड है, और दो मेथड है वैसे, बट आपको एक बतानी होगी कमेंट सेक्शन में एटलीस्ट, ठीक है। अरे बोलो क्लियर है बात, ये दिख रहा है, ये दिख रहा होगा बिल्कुल। यहां पे देखोगे ये कंपाउंड है, कंपाउंड क्या है, कंपाउंड है आपका इस तरह से, सिक्स मेंबर रिंग है, इसमें OH है, इसमें NH2 है। सो, इसमें क्या है, अबव में टर्शरी ब्यूटिल ग्रुप है ऐसे। सो, इसमें अगर ध्यान से देखोगे तो आपके कंपाउंड में आपको नजर आएगा कि यहाँ पे OH चार आइसोमर इसके पॉसिबल है, दोनों OH और NH2 अबव में, दोनों OH और NH2 बिलो में, एक OH अबव में NH2 बिलो में, ठीक है। इसको मैं रीराइट कर लूँ, इसको रीराइट कर लेता हूँ। देखो मैं क्या है, यहाँ पे OH है, यहाँ पे NH2 है। बताना है आपको, जिसको दिख रहा होगा वो प्रोडक्ट बताओ। टर्शरी ब्यूटाइल है ऐसे। यहाँ पे देखोगे नेक्स्ट क्या है, ऐसे, ठीक है। इसमें दोनों बिलो में है, OH NH2, इसमें एक अबव में है, एक बिलो में है, सो OH अबव में, बिलो में NH2। इसमें भी क्या है, एक अबव में है, एक बिलो में है, मतलब ऊपर वाला OH बिलो में है और NH2 अबव में। इसमें इन्होंने क्या किया है, NaNO2HCl ऐड किया है। तो देखिए यहाँ पे कैसे होगा प्रोडक्ट, चार आइसोमर इसके ये थे, कैसे, ठीक है। इसको मिटा देता हूं मैं, नहीं दिख रहा होगा कोई दिक्कत नहीं, मैंने रीराइट कर लिया, ठीक है। ये देख लो यहाँ पे ऐसे चार आइसोमर ऐसे हैं। N A N O two H C L डालोगे तो सिंपल सी बात है आपका क्या बन जाएगा, NH2 से N2 बन जाएगा। अब इसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, इसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट है कन्वर्जन। इसका कन्वर्जन कैसे करना है आपका साइक्लो सिक्स मेंबर रिंग में। तो देखो यहाँ पे ये आपका टर्शरी ब्यूटाइल है ऐसे, इस तरह से आपका OH जहां पे भी होगा, जैसे OH अबव में है, देखो सारे ग्रुप्स में ऐसे ही बनेगा बिल्कुल साइक्लोहेक्सेन। इसमें OH कहां पे है, OH आपका अबव में है, NH2, NaNO2HCl डालोगे तो N2 प्लस बन जाएगा ये, ठीक है। मैंने कन्वर्जन भी कर लिया और मैंने N2 प्लस भी, N2 प्लस भी बना लिया और आपका क्या बना दिया, कन्फर्मेशन भी लिख दिया, ठीक है। यहाँ पे OH कहाँ पे है, OH नीचे है, N2 कहाँ पे है, N2 भी नीचे है। इसमें देखोगे OH कहाँ पे है, अबव में है, और N2 कहाँ पे है, बिलो में है, तो यहाँ पे N2 प्लस बन जाएगा ऐसे। यहाँ पे OH बिलो में है और N2 अबव में। अब कहानी शुरू होती है यहाँ से, यहाँ तक तो बच्चों की बात चल रही थी। सिंपल चार आइसोमर कैसे होते हैं, चार आइसोमर नहीं पूछता है, मैंने ऐसे बताने के लिए बताया, ठीक है। N A N O two H C L डालोगे तो N2 बनेगा, N2 बनेगा, N2 बनेगा। कन्वर्जन आपको करते आना चाहिए, इसके लिए कंपलसरी है इस रिएक्शन के लिए।
इसके बाद इसके बाद क्या है, इसके बाद ये है कि भैया आपका N2 अगर यहाँ पे होगा तो जनरली एंटी ग्रुप माइग्रेट करेगा, तो यहाँ पे एंटी ग्रुप कहाँ पे, ये है, ये भी है। वैसे ये माइग्रेट करेगा तो टर्शियरी ब्यूटाइल के एडजेसेंट में कटान बनेगा, ये माइग्रेट करेगा तो ऑक्सीजन के एडजेसेंट में कटान बनेगा, मतलब ऐसे ऐसे बनेगा। ये N2 निकल गया, यहाँ पे क्या है, ऑक्सीजन के एडजेसेंट में कटान बन रहा है, यहाँ पे ऐसे, यहाँ पे एक हाइड्रोजन है, यहाँ पे OH है, ये इसको स्टेबलाइज करेगा, ये टर्शियरी ब्यूटाइल ऊपर ही है, स्टेबलाइज करेगा तो अल्डिहाइड बन जाएगा। देखो ये हाइड्रोजन नीचे है, ये हाइड्रोजन नीचे है, ये मुझे लगता है कि आगे लेके जाना चाहिए मुझे। देखो यहाँ पे, ये देख लो यहाँ पे कैसे हो रहा है, ये इसने यहाँ से एंटी ग्रुप माइग्रेट करेगा तो मेसोमेरिक स्टेबलाइजेशन मिलेगा, तो इसीलिए यहाँ पे जो प्रोडक्ट बनेगा वो कैसे होगा, ऐसे ऐसे डबल बॉन्ड ओ हाइड्रोजन, ये हाइड्रोजन आपका बिलो में है, ये हाइड्रोजन बिलो में है, टर्शियरी ब्यूटाइल ऐसे अबव में। यहाँ पे देखोगे एंटी ग्रुप कहाँ पे होगा, एंटी हाइड्रोजन होगा आपका, यहाँ पे एक होगा, यहाँ पे एक होगा। मैंने बताया था पिनेकोल में भी बताया था कि भैया एंटी ग्रुप पहले माइग्रेट करेगा, ठीक है। यहाँ पे एक हाइड्रोजन, यहाँ पे एक हाइड्रोजन, यहाँ पे। अब ये क्या करेगा, यहाँ से एक हाइड्रोजन यहाँ माइग्रेट करवाएगा, क्योंकि ये जब हाइड्रोजन जाएगा तो यहाँ पे जो कटायन बनेगा वो मेसोमेरिक स्टेबलाइज कटायन बनेगा। तो यहाँ पे जो प्रोडक्ट बन जाएगा वो कुछ ऐसे होगा, ये इसको स्टेबलाइज करेगा तो सिक्स मेंबर रिंग बन जाएगा ऐसे प्लेनर फॉर्म में, C S tertiary butyl above में था। इसको अगर आप क्या लिखोगे, प्लेनर फॉर्म में लिखोगे तो फाइव मेंबर रिंग है, वन थ्री आपका है यहाँ पे, वन टू थ्री अल्डिहाइड बनेगा यहाँ पे, डबल बॉन्ड ओ मतलब अल्डिहाइड सी एच ओ, ये बन जाएगा आपका टर्शियरी ब्यूटाइल ऐसे, ठीक है। तो प्लेनर फॉर्म ऐसे बनेगा। यहाँ पे देखोगे एंटी में ऑक्सीजन है तो ऑक्सीजन डायरेक्टली यहाँ पे अटैक करता है ऐसे, इसके एम्प्टी ऑर्बिटल में इसको निकाल देता है, तो इसमें प्रोडक्ट बन जाता है unexpected, that is your epoxide ऐसे। इसको अगर प्लेनर फॉर्म में लिखते हो तो प्लेनर फॉर्म में कैसे बनता है, टर्शियरी ब्यूटाइल अबव में है, टर्शियरी ब्यूटाइल कहाँ है, अबव में है, इपॉक्साइड भी कहाँ है, अबव में ही है, तो इसमें ऐसे इपॉक्साइड बन जाता है। पहले देख लो फिर बताऊंगा कैसे क्वेश्चंस इसमें बनते हैं, ठीक है। यहां पे देखोगे N2 जब इक्वेटोरियल पे है तो आपका ये बॉन्ड माइग्रेट होगा ऐसे, अगेन इसको निकाल दिया जाएगा, तो इसमें क्या बनेगा, तो इसमें बन जाएगा ऐसे, कैसे बनेगा भाई, फाइव मेंबर रिंग ऐसे। आपका ये क्या है, OH है, ऊपर है ये, ध्यान से देखना, ये इक्वेटोरियल में इसलिए ये नीचे नहीं लिखोगे, ये एक्सियल में इसलिए उसको ऊपर नहीं लिखा है, ये हाइड्रोजन नीचे है इसीलिए ये हाइड्रोजन यहाँ पे भी नीचे, यहाँ पे भी नीचे, यहाँ पे भी ये हाइड्रोजन कहाँ पे नीचे है तो नीचे ही रहेगा, ऐसे टर्शियरी ब्यूटाइल ऐसे, इसको स्टेबलाइज करेगा। प्लेनर फॉर्म में लिखोगे तो आपको समझ आएगी कहानी सेम टू सेम पहले क्वेश्चन की तरह है। सो, इसमें क्वेश्चन कैसे पूछे जा सकते हैं, इसमें क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कि भैया आपके कंपाउंड में बताओ ये दोनों प्रोडक्ट कौन देगा, ये दोनों प्रोडक्ट कौन देगा, या which of the following compounds will give this to this product. तो इसमें एमएसक्यू बन जाएगा, पहला और चौथा देगा भाई। पूछ सकता है कि ये प्रोडक्ट कौन देगा, तो ये देगा सेकंड कंफर्मेशन, ये ये प्रोडक्ट कौन देगा, तो ये देगा। तो आपको ये पता होना चाहिए कि स्टीरियो Chemistry के हिसाब से क्वेश्चन पूछ सकता है। इसमें, इसमें इन दोनों में जिसमें भी NH2 equatorial पे है वहां पे फाइव मेंबर रिंग बनेगी, याद नहीं करना है, कंफर्मेशन ड्रॉ करना है। NH2OH की पोजीशन चेंज कर देगा, आप गड़बड़ा जाओगे। NH2OH की पोजीशन चेंज कर देगा, फंस जाओगे, ध्यान रखना, याद नहीं करना है, ठीक है। तो यहाँ पे प्रोडक्ट बन रहा है ऐसे, जैसे कि जैम में क्वेश्चन, नेट में भी आया हुआ है क्वेश्चन, ऐसे नहीं कि नेट में नहीं आया, जैम में भी क्वेश्चन आया हुआ है, सारे एग्जाम्स में क्वेश्चन आया है। ऑन रिएक्शन विद NaNO2HCl बोल रहा है भाई कि NaNO2HCl के साथ अगर आप रिएक्शन करोगे, which of the following amino alcohol give compound P, ये कौन सा अमीनो अल्कोहल ये कंपाउंड देगा, कौन सा अमीनो अल्कोहल कंपाउंड देगा। अल्डिहाइड नीचे दिया है, ध्यान से समझना, वहां पे ऊपर था, सो नीचे कब मिलेगा भाई, देखो नीचे, ये क्वेश्चन करने के लिए आपको ये कंफर्मेशन पता होनी चाहिए आगे। देखो कैसे इन्होंने पोजीशन चेंज करके दे दी, मैंने बोला ना पोजीशन चेंज करके दे देगा। आपके पास कंपाउंड क्या है, ऐसे है, NH2OH है, टर्शियरी ब्यूटाइल है। यहां पे देखोगे NH2OH है, टर्शियरी ब्यूटाइल है। यहां पे देखोगे NH2, NH2OH है, इक्वेटोरियल में टर्शियरी ब्यूटाइल, चेंज कर दी ना पोजीशन, तो एग्जामिनर चेंज कर सकता है कॉन्सेप्ट से को, NH2 ऐसे, ठीक है। I think मैंने चार ऑप्शन ड्रॉ किए हैं, ये चारों ऑप्शन मैंने ड्रॉ किए हैं, ऐसा लग रहा है, हाँ बिल्कुल चारों ऑप्शन, इसका सॉल्यूशन देख रहे हैं हम, ठीक है। ये क्वेश्चन भी है, ये क्वेश्चन भी मिल जाएगा आपको एग्जाम इसमें मिल जाएगा, किताबों में मिल जाएगा। मैं दोनों में से एक ही पढ़ाता हूँ वैसे, और एक क्वेश्चन में करवाता हूँ। तो देखो यहाँ पे क्वेश्चन में हम कर रहे हैं NaNO2HCl, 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 NaNO2HCl है, यहाँ पे NaNO2HCl है। तो देखो कैसे होगा, ठीक है, यहाँ पे कैसे होगा, सिंपल बात है। अरे जो N2 है वो क्या बन जाएगा, N H, N H two है वो N2 बन जाएगा। तो आपका यहाँ पे डायरेक्टली मैं लिख रहा हूँ डाइजोटाइजेशन रिएक्शन है भाई, जो N2 है वो डायरेक्टली क्या बन जाएगा, वो डायरेक्टली बन जाएगा आपका NH2, वो डायरेक्टली बन जाएगा आपका NH2। तो मैं डायरेक्टली इसको हटा दूंगा, यहाँ पे लिख दूंगा N2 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 N2। जैसे कि यहाँ पे लिखा मैंने N2, यहाँ पे N2 plus लिखना है, N2 plus N2 plus N2 plus, diazotization reaction होगी, N2 plus बन जाएगा। यहाँ पे कहाँ पे था, यहाँ पे था N2 plus, यहाँ पे कहाँ था N2 plus, यहाँ पे था, ठीक है। सो अगर ध्यान से समझोगे बात को तो आपको बात समझ आएगी कि जो N2 axial में होगा उस केस में क्या होगा, जो N2 equatorial में होगा उस केस में क्या होगा। जैसे ये एक्सियल में तो इसका एंटी हाइड्रोजन ये है, ये यहाँ पे एक्सियल में तो इसका एंटी ग्रुप ये है, तो ये कैसे करेगा, अगेन इपॉक्साइड की तरह इस पर अटैक करेगा। यहाँ पे जो प्रोडक्ट बनेगा वो कैसे होगा, यहाँ पे जो प्रोडक्ट बनेगा वो कुछ इस तरह से होगा, ऐसे। तो इसको अगर इक्विवेलेंट करके लिखोगे तो कैसे रहेगा, टर्शरी ब्यूटाइल अबव, इपॉक्साइड कहाँ है, बिलो है, ऐसे इपॉक्साइड कहाँ है, बिलो है। यहाँ पे देखोगे ये भी एक्सियल में, ये हाइड्रोजन यहाँ शिफ्ट हो जाएगा ऐसे, इसको निकाल देगा, तो इसमें कंपाउंड क्या बन जाएगा, यहाँ पे बन जाएगा OH, यहाँ पे टर्शरी ब्यूटाइल ऐसे अबव में, और ये इसको स्टेबलाइज करके क्या बन जाएगा, कीटोन बन जाएगा, ऐसे टर्शरी ब्यूटाइल अबव में, ठीक है, इस तरह से। अब देखो ध्यान से, इक्वेटोरियल में जो है उनकी कहानी थोड़ी अलग है, उनकी कहानी थोड़ी अलग है। देखो यहाँ पे कैसे, जो इक्वेटोरियल में है उनकी कहानी देखो कैसे है। इसका एंटी ग्रुप कौन सा है, इसका एंटी ग्रुप है ये, ठीक है। तो यहाँ पे अगर ध्यान से समझोगे तो ये आपका यहाँ पे शिफ्ट होगा ऐसे, इसको निकाल देगा। अब ये हाइड्रोजन कहाँ पे ऊपर है, तो इसमें अगर ध्यान से समझोगे ऐसे है, OH कहाँ पे था, ये OH नीचे था यहाँ पे ऐसे, ये पॉजिटिव चार्ज। हाइड्रोजन कहाँ पे था, ऊपर। टर्शरी ब्यूटिल कहाँ पे था, ऊपर। तो जब आप इसको स्टेबलाइज करोगे और प्लेनर फॉर्म लिखोगे तो ये पता है आपको एक दो तीन, मतलब यहाँ पे एक दो दो तीन ऐसे। टर्शरी ब्यूटल कहाँ आएगा, अबव द प्लेन आएगा। और हाइड्रोजन कहाँ आएगा, हाइड्रोजन आएगा अबव द प्लेन. बिलो में कौन आएगा, C double bond O aldehyde, मतलब सी एच ओ आएगा। सेम कहानी होगी आपकी यहाँ पे, सेम कहानी होगी आपकी यहाँ पे, ये भी ग्रुप यहाँ से माइग्रेट करेगा। ये OH इक्वेटोरियल में है या एक्सियल में है कोई फर्क नहीं पड़ता, जो N2 कहाँ पे है वो फर्क पड़ता है। जैसे कि यहाँ पे, यहाँ पे N2 कहाँ पे था, इक्वेटोरियल में था, इनटू इक्वेटोरियल में था इसमें, इसमें देखो और इसमें देखो। सो, इस केस में क्या हुआ, इस केस में आपके रिंग कॉन्ट्रैक्शन होगी। इक्वेटोरियल में जब होता है जनरली रिंग कॉन्ट्रैक्शन होता है, ठीक है। एक्सियल के केस में एंटी ग्रुप माइग्रेट कर जाता है इजीली। तो यहाँ पे अगर समझोगे तो ये ऐसे माइग्रेट कर रहा है, ऐसे आपका सी एच ओ यहाँ पे ऐसे, हाइड्रोजन नीचे, इसमें कहाँ है हाइड्रोजन, इसमें हाइड्रोजन ऊपर है और यहाँ पे ओ एच है, कहाँ है ये, यहाँ है ओ एच, यहाँ पे ओ एच था, ये हाइड्रोजन, इसको स्टेबलाइज करेगा प्लेनर फॉर्म में। हाइड्रोजन और टर्शरी ब्यूटाइल कहाँ आएंगे, प्लेनर फॉर्म में टर्शरी ब्यूटाइल आएगा अबव में, हाइड्रोजन भी आएगा अबव में, इसका मतलब क्या है, बिलो में अल्डिहाइड आ जाएगा सी एच ओ ऐसे। क्वेश्चन पूछा था कि कौन से कंपाउंड्स होंगे जो ये दो प्रोडक्ट देंगे, so that will be the option number B and C. ये दो प्रोडक्ट, दो जो कंपाउंड होंगे एन एच टू इक्वेटोरियल में, एन एच टू इक्वेटोरियल में, ये दोनों क्या देंगे, एम एस क्यू क्वेश्चन था, मतलब एम एस क्यू क्वेश्चन था। इसमें बहुत सारे क्वेश्चन पूछ सकता है, आपको पूछ सकता है ये, ये प्रोडक्ट कौन देगा, आपको पूछ सकता है ये, ये प्रोडक्ट कौन देगा, ठीक है, आपको पूछ सकता है ये, ये प्रोडक्ट कौन देगा, ये भी पूछ सकता है। आपको ये भी पूछ सकता है कि ये प्रोडक्ट कौन देगा, ऐसे। तो अलग-अलग टाइप के क्वेश्चन पूछ सकता है। जैसे इसमें यहाँ पे ये पूछा है, इसमें ये भी पूछ सकता है कि अबव में सी एच टू का पोजीशन चेंज करके दे दिया ना, ये प्रोडक्ट कौन कौन देगा। तो ये अलग-अलग टाइप्स के क्वेश्चन पूछ सकता है, ठीक है। तो इसमें बहुत सारे क्वेश्चन बन सकते हैं, एम एस क्यू बन सकते हैं, एन ए टी बन सकते हैं, कौन सा नहीं देगा ये भी बन सकता है। तो अलग-अलग डिफरेंट डिफरेंट टाइप के Tiffeneau Demjanov rearrangement के क्वेश्चन बन सकते हैं, जो बहुत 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 ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज़रूरी है एग्जाम्पल ये, और ये एग्जाम में आने के चांसेस होते हैं। सो आज के क्लास में हमने क्या क्या पढ़ा, आज के क्लास में हमने सबसे पहले, सबसे पहले हमने पढ़ा आपके कंपाउंड में, सबसे पहले हमने पढ़ा सेमी किनोक्लोर पढ़ा, Wagner Meerwein पढ़ा, Wagner Meerwein पढ़ा, सेमी पिनेकोल rearrangement पढ़ा, उसके बाद साइक्लोप्रोपिल वाला जूलियंट्स वाला, अ, जूलिया, जूलिया ब्रूटलैंड्स वाला रिएक्शन पढ़ा। उसके बाद फिर हमने, अ, और भी रिएक्शंस पढ़े, जैसे कि Tiffeneau, Tiffeneau Demjanov rearrangement. तो ये इंपॉर्टेंट सेशन था बहुत ही, इसमें से मैंने बहुत सारे क्वेश्चन भी कवर किए प्रीवियस ईयर के, बहुत सारे रेफरेंस बुक्स के भी क्वेश्चंस कवर किए। तो इस लेक्चर के बाद अगर आपको सॉल्व करने होंगे तो सिर्फ प्रीवियस के, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आप देख सकते हो, आपका हो जाएगा, ठीक है। Thank you so much for the attending session, मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much, thank you so much for the attending session.